योगी कहते हैं कि अपराधी खत्म हो गए, अमित शाह कहते हैं रात के बारह बजे लड़कियां सड़कों पर यूपी में घूमती हैं, तो फिर नोएडा में ऐसा क्यों हुआ? यूपी के जंगलराज का लाइव सबूत, बीच सड़क पर बाइक सवारों ने युवती के साथ जो किया, सुनेंगे आप तो खिसक जाएगी जमीन। अकेली लड़की को देखा और अचानक आ धमके बाइक सवार और फिर मारा ऐसा झपट्टा कि लड़की ताउम्र नहीं भूल पाएगी। लड़की के साथ हुई घटना का वीडियो हुआ वायरल तो मचा हंगामा, लोगों ने प्रदेश सरकार की उधेड़ डाली बखिया। चुनावी दौर का वो भाषण तो आपको याद ही होगा जब सत्ताधारी पार्टी के लोग छाती ठोक ठोक कर प्रदेश में महिला सुरक्षा का दावा करते थे। सरकार में बैठे लोगों का आज भी दावा है कि प्रदेश से अपराधी या तो पलायन कर गए हैं या फिर परलोक सिधार गए हैं। लेकिन दीपावली के दिन नोएडा में एक लड़की के साथ जो हुआ उसने महिलाओं की सुरक्षा और प्रदेश सरकार के दावों को सवालों में ला खड़ा किया है। प्रदेश में जंगल राज किस कदर कायम है, इसका लाइव सबूत आपको दिखाएंगे और बताएंगे एक ऐसी घटना जिसके बारे में जिसने सुना उसके होश फाख्ता हो गए। दरअसल जो तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये तस्वीरें क्लाइमेट एक्टिविस्ट लिसी प्रिया किंगुजम की हैं। ग्रेटर नोएडा वेस्ट की एक सोसाइटी में लिसी प्रिया दीपावली को लेकर अपना एक वीडियो शूट कर रही थी। उन्हें भी अंदाजा नहीं था कि जिस फोन से वो वीडियो बनाकर लाइव कर रही हैं, कुछ देर के बाद वो फोन ही उनके लिए दुश्मन बन बैठेगा। लिसी प्रिया दीपावली के दौरान जगमगाती रोशनी का लाइव वीडियो बनाने के साथ ही प्रदूषण के बारे में लोगों से जानकारी साझा कर रही थी। तभी बाइक पर सवार होकर आए दो बदमाशों ने उनका मोबाइल छीन लिया और फरार हो गए। लिसी प्रिया जब तक कुछ समझ पाती उससे पहले ही बाइक सवार आंधी की तरह आए और तूफान की तरह फरार भी हो गए। जब उन्हें होश आया तो वो चिल्लाती ही रह गई, लेकिन कोई उनकी मदद भी नहीं कर पाया। ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और मामले की जानकारी खुद लिसी प्रिया ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर की है। आपको बता दें कि लिसी प्रिया के एक लाख से ज्यादा फॉलोअर हैं। डी सी पी सेंट्रल नोएडा की माने तो मामले की जानकारी होते ही पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। लूट करने वाले बदमाशों की तलाश में पुलिस की टीमें लगाई गई हैं। पीड़िता से बातचीत कर घटना की जानकारी ली गई है। जल्द ही घटना का पर्दाफाश किया जाएगा। लेकिन सवाल इस बात का है कि आखिर ऐसी नौबत आई कैसे? जब सरकार का दावा है कि अपराधी गायब हो चुके हैं तो फिर ये अपराधी आए कहां से? सरकार का दावा है कि पुलिस मुस्तैदी से काम कर रही है, तो फिर ग्रेटर नोएडा जैसी जगह पर अगर ऐसा अपराध होता है तो फिर पुलिस की कार्यशैली पर भी सवाल खड़े होते हैं। अब देखना यह है कि लिसी प्रिया को अपना फोन कब मिलता है और कैसे पुलिस ऐसी घटनाओं पर रोक लगाती है। Bureau report, media Halchal.